Hello friend, Neelam food vlog में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और घंटे के बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड, ये हमने बनाए हैं पकौड़े और ये बहुत ही टेस्टी और यमी लगते हैं और आप समझ नहीं सकते ये हमने किससे बनाए हैं। चलिए मैं बताती हूँ। ये देखिए, यहाँ ये सुबह की सब्जी जो बच जाती है, बच्चे शाम को खाना नहीं चाहते और ये वेस्ट हो जाती है। चलिए, इससे मैंने ये पकौड़े बनाए हैं जो आप देख रहे हैं, बहुत ही टेस्टी एंड क्रिस्पी पकौड़े। सबसे पहले हम पकौड़ों के लिए प्याज कट करेंगे। यहाँ एक मैंने बड़ी प्याज को छील लिया है और इसे कट करेंगे। जैसे हम पकौड़ों के लिए प्याज कट करते हैं सेम वैसे ही थोड़ा रफली रफली कट कर लेंगे, बड़ा बड़ा। ये देखिए, ये कट हो चुकी है फ्रेंड। और यहाँ हमने तीन कलियाँ लहसुन की ली हैं, इन्हें हम ग्रेट करेंगे। इन्हें हमें पीसना नहीं है फ्रेंड, ग्रेट करने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है पकौड़ों में और काफ़ी टेस्टी लगते हैं। और ये ग्रेट कर लिया हमने, ये देखिए। और ये सामग्री है पकौड़ों के लिए। यहाँ धनिया है, ये एक बाउल, छोटी बाउल, और ये एक बड़ी बाउल हमने पालक ले लिया है, करीब डेढ़ कप पालक होगा ये। और ये बारीक काट करके धो लिया है अच्छे से। और ये हींग है, लाल मिर्च पाउडर, ये काला नमक है आधी चम्मच, और एक चम्मच लिया है ये हमने पिसा हुआ जीरा पाउडर, और ये नमक, और ये आधी चम्मच अजवाइन, और ये है बेसन। चलिए बनाते हैं पकौड़े। सबसे पहले ये जो हमने सब्जी ली थी, सूखी सब्जी, ये आलू और पत्ता गोभी की सब्जी है ये, इसे डाल लेंगे। आप इसकी जगह जो कोई भी सूखी सब्जी हो उसे डाल सकते हैं। और जो इसमें आलू है ना थोड़े मोटे मोटे, इन्हें बीच में से हम कट कर लेंगे। ये देखिए, मैं अभी दिखाती हूँ। चाकू से बीच में से दो भाग कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से जितने भी आलू हों इसमें। आप फ्रेंड फ्रेश सब्जी की भी ये इसे बना करके देखें, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। यहाँ मैंने इसमें धनिया डाल दिया है कटा हुआ। अब इसमें डालेंगे ये पालक। आप इसमें और कोई भी सब्जी डाल सकते हैं जो आपको पसंद है।
और ये प्याज, और इसके बाद डालेंगे ये लहसुन ग्रेट किया हुआ, और ये है आधी चम्मच अजवाइन। अजवाइन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है बेसन में, जब बेसन के पकौड़े बनाते हैं तो। ये आधी चम्मच हमने काला नमक डाल दिया। और ये है पिसा हुआ जीरा पाउडर एक चम्मच, और चार चुटकी इसमें हींग डालेंगे। और ये है लाल मिर्च पाउडर, यहाँ आधी चम्मच डाला है क्योंकि ये घर की पिसी हुई लाल मिर्च है फ्रेंड, तो तीखी है। इसमें आप हरी मिर्च भी कट कर सकते हैं। ये मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसमें मैंने हरी मिर्च कट नहीं करी। और नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। अब इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालूंगी। ये देखिए, करीब एक कप बेसन चला जाएगा इसमें मेरा, धीरे धीरे करके। और यहाँ मैंने मोटा बेसन लिया है और इसे अच्छे से मिक्स करना है हल्के हाथों से, ज़्यादा मसल मसल के नहीं करना। देखिए धीरे धीरे करके इसमें मैं एक कप बेसन डालूंगी और इसे फिर से मिक्स कर देते हैं। और आपके पास फ्रेंड अगर मोटा बेसन नहीं है तो बारीक बेसन ही है तो उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिक्स कर लें, दो तीन चम्मच, उससे भी ये पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। मेरा मोटा बेसन है तो इसमें मुझे ज़रूरत नहीं है चावल के आटे की। और इसमें मैंने फ्रेंड चार पाँच चम्मच पानी लिया है और इसे मिक्स कर दिया है। चलिए, हमने गैस पर पैन रख दिया है और इसमें डाल दिया है ऑयल। ऑयल फ्रेंड कोई सा भी ले सकते हैं जो आप यूज़ करते हैं किचन में। और गैस कर दिया है हमने ऑन। अब ये तेल गर्म होने देते हैं पकौड़ों के लिए। तेल फ्रेंड गर्म हो चुका है अच्छे से। अब इसमें हम पकौड़े डाल देते हैं। ये देखिए, एक एक करके हम सारे पकौड़े इसमें डाल देंगे। यकीन मानिए फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी पकौड़े बनते हैं इस तरीके से। आप बाकी के पकौड़े खाना भूल जाएंगे। आप फ्रेश सब्जी से भी इन्हें इसे बनाना चाहेंगे। और जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएंगे तो अब इन्हें पलट लेंगे। ये देखिए, हल्के हल्के फ्राई हो गए हैं तो इसे मैं पलट लेती हूँ।
और गैस का फ्लेम फ्रेंड मैंने हाई रख रखा है। ये देखिए, ये अच्छे से सिक चुके हैं, हमारे फ्राई हो चुके हैं पकौड़े, आप देख रहे हैं। इन्हें हम अब प्लेट में निकालेंगे। थोड़ा सा कलछी को टेढ़ा करेंगे जिससे कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा पकौड़ों से। ये देखिए, शानदार पकौड़े हमारे बन करके तैयार हो रहे हैं। ये लीजिए फ्रेंड, एक बार के ये मैंने निकाल लिए हैं पकौड़े और कितने सुंदर दिख रहे हैं ये। दिखने में तो सुंदर हैं ही, खाने में भी बहुत लाजवाब हैं। ये देखिए, दोबारा का जो बैटर बचा था वो मैंने इसमें डाल दिया है और इन्हें भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेते हैं जैसे हमने पहले वाले किए थे। ये देखिए, ये भी फ्राई हो चुके हैं, इन्हें भी निकाल लेते हैं। लीजिए फ्रेंड, हमारे चटपटे से पकौड़े बन करके रेडी हैं। बहुत ही क्रिस्पी बने हैं फ्रेंड, क्योंकि इसमें आवाज़ नहीं आ सकती तो मैं नहीं आपको सुना सकती, मगर ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं। ये ठंडे होने के बाद में भी क्रिस्पी हैं ये पकौड़े। आप भी बनाइए बची हुई सब्जी से ये पकौड़े और फिर कमेंट में मुझे बताइएगा कैसे बने। और रेसिपी को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और घंटी का बटन प्रेस करना ना भूलें और वीडियो को पूरा देखें फ्रेंड ला, लास्ट तक। ये देखिए, हमारा स्नैक्स तैयार हो गया शाम की चाय के लिए, है ना मज़ेदार स्नैक्स। तो क्या कहते हैं फ्रेंड इसके बारे में मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। And bye bye, thank you. आप इतने एंजॉय कीजिए फ्रेंड इसे चाय के साथ, चटनी के साथ। मैं मिलती हूँ अगली रेसिपी में।